दोस्तों, आज हम लोग सीखने वाले हैं कि MS word में Watermark कैसे लगा सकते हैं। अगर आपको नहीं पता है कि Watermark क्या होता है तो यहाँ पर मैं थोड़ी सी आपको जानकारी देना चाहूँगा। Watermark का मतलब ये है कि जो भी आपका पेज रहेगा, चाहे आप फोटो का Watermark लगाओगे, चाहे कोई टेक्स्ट का Watermark लगाओगे, वो हमेशा आपके पेज पर ही रहेगा। इससे ये फ़ायदा होता है कि जो चीज़ें आपने लिखी है वो आपका उस पर Watermark रहता है, कोई इसे कॉपी नहीं कर सकता है और ना ही कोई उसका राइट ले सकता है, यानी कोई ये नहीं कह सकता है कि ये उसका है। तो MS word में Watermark लगाना काफ़ी इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। वैसे तो आप में से काफ़ी सारे लोगों को पता होगा, अगर नहीं पता है तो ये वीडियो ज़रूर पूरा देखिएगा और अगर पता भी है तो भी इस वीडियो को देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम लोग Watermark तो लगाना सीखेंगे ही, चाहे वो फोटो Watermark हो या फिर टेक्स्ट Watermark हो, लेकिन Watermark की ए टू जेड सेटिंग मैं आपको बताने वाला हूँ, जो कि हम लोग Watermark इस्तेमाल करते वक्त हमें इन सेटिंग के बारे में ज़रूर पता होना चाहिए। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये वीडियो होने वाला है, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. Video पसंद आएगा तो LIKE, SHARE और SUBSCRIBE तो आप ज़रूर करिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो MS word में Watermark लगाने के लिए सबसे पहले आपको MS word को चालू कर लेना है और ये जो टैब दिखाई दे रहा है ना, इस टैब के अंदर ये जो पेज लेआउट वाला टैब है, आपको इसी पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा Watermark का, आप ये देख सकते हो Watermark लिखा होगा, आपको इसी पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने जो है कई सारे Watermark के प्रकार दिखाई देंगे। जैसा कि पहला है कॉन्फिडेंटल, इसमें जो है कई सारे स्टाइल दिखाई दे रहे हैं आपको, जैसे कि इस तरीके से लिखना हो या इस तरीके से लिखना हो या इस तरीके से, काफ़ी सारे प्रकार दिए गए हैं। आप डायरेक्ट इन पर क्लिक करोगे तो आप इन्हें यूज़ कर सकते हो। और दूसरा है डिस्क्लेमर्स, तो हम जैसे कि एक को यूज़ करके देख लेते हैं, हम सिर्फ इस पर क्लिक करेंगे, इसके बाद देखोगे आपके पेज में जो है वो ये इस तरीके से एक Watermark आ जाएगा और ये प्रिंट में भी आता है। ठीक है, मैं इसको थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ, थोड़ा सा और बड़ा करते हैं। देखिए कुछ इस तरीके से आपका Watermark दिखाई देगा। यहाँ पर आप अपने नाम को भी यूज कर सकते हो, अगर आपके पास कोई ऐसा नाम है जिसको आप यूज करना चाहते हो, जैसे कि मेरे YouTube चैनल का नाम GULAB GURU है, तो अगर मैं GULAB GURU नाम से यहाँ पर Watermark लगाना चाहूँ तो लगा सकता हूँ, वो भी हम लोग आगे सीखने वाले हैं। ठीक है, तो यहाँ से हमने क्या सीखा, हमें जो है तो हमें जाना है Watermark पे। Watermark पे जाने के बाद यहाँ पर जो है कई सारे Watermark के प्रकार मिलते हैं। अगर आप सीधा सीधा इन्हें यूज करना चाहो तो आराम से यूज कर सकते हो। इसी तरीके से नीचे वाले भी काम करते हैं, बस आपको इस पर क्लिक करना होता है, ये आप जो है इनको यूज कर सकते हो। इसके बाद आप नीचे की साइड में देखोगे दो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं, पहला है कस्टम Watermark, दूसरा है रिमूव Watermark. रिमूव Watermark तब हमारे काम में आता है जब हमने अपने पेज पर Watermark लगाया है, चाहे वो टेक्स्ट Watermark हो चाहे पिक्चर Watermark हो। अगर कोई भी Watermark को हमें रिमूव करना है तो हम इस पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूंगा तो देखोगे Watermark यहाँ से जो है हट चुका है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, दोबारा से इसी पे चलेंगे और यहाँ पर जो है कस्टम Watermark पर क्लिक करेंगे, क्योंकि हमें जो है यहाँ पर अपना खुद का Watermark लगाना है, ठीक है। फिलहाल मैंने आपको बता ही दिया था कि जैसे आप यूज करोगे तो इसको यूज कर सकते हो। और अगर आपको यही स्टाइल चाहिए कि इसी तरीके से रहे तो आपको क्या काम करना है, पहले वाले स्टाइल पे बस एक बार क्लिक कर देना है, ये लग जाएगा, ठीक है। इसके बाद इसकी जगह पर अगर आप अपना नाम लिखना चाहते हो तो इसके लिए क्या करना होगा, अब आपको जाना है कस्टम Watermark पर। आप इसे देख लीजिए, कस्टम Watermark पे आप जाने के बाद आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद जो ये पॉपअप विंडो खुली हुई दिखाई दे रही है ना आपको, इस पॉपअप विंडो के अंदर आपको जो है कुछ सेटिंग को समझना होगा। देखिए ये हमारा जो है टेक्स्ट Watermark जो है सिलेक्टेड है और यहाँ पर जो है लैंग्वेज भी बता रहा है, इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट की है। आप चाहो तो इस पर क्लिक करके इसको जो है यहाँ से चेंज कर सकते हो, जो भी आपको पसंद आए उसको चेंज कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद जो है टेक्स्ट यहाँ पर दिखा रहा है A S A P, text को भी चाहो तो यहाँ पर चेंज कर सकते हो। जो अभी हमें पीछे स्टाइल मिले थे वो सारे के सारे यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। जो भी आप नाम रखना चाहो वही रख सकते हो, या फिर इसे डिलीट करके अभी मैं अपना नाम यहाँ पर ऐड करके आपको दिखाने वाला हूँ। इसके बाद जो है यहाँ पर दिखाई दे रहा है फॉन्ट का स्टाइल, जो कि कैलिबरी है। आप इसको चेंज कर सकते हो, जैसे एरियल रख सकते हो या फिर जो भी स्टाइल आपको पसंद आता है बस आप उस पर क्लिक कर दोगे तो वो चेंज हो जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पर साइज वाला जो ऑप्शन है, आप अपने अकॉर्डिंग ये जो साइज है ना इसको बढ़ा और घटा सकते हो। अगर ऑटो पे करे रहोगे तो ऑटोमेटिक ये एडजस्ट कर लेगा अपने अनुसार, ठीक है। तो फिलहाल हम इसे हमेशा जो है ऑटो पे ही रखेंगे, बाकी आपकी मर्जी है, आप इसे चेंज भी कर सकते हो। यहाँ पर क्लिक करने के बाद जितना बड़ा साइज चाहिए, जितना छोटा साइज चाहिए, आप आराम से चेंज कर सकते हो। फिलहाल मैं आपको ये कहूंगा कि आप इसे ऑटो पे ही रखेंगे तो भी बेस्ट रहेगा, क्योंकि ये ऑटोमेटिक एडजस्ट कर लेगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर अगला सेटिंग आता है कलर्स का। तो देखोगे जो हमने कलर सेलेक्ट किया है वो कलर यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अगर आप चाहो तो इस पर क्लिक करके यहाँ से कलर चेंज करके और अप्लाई पर क्लिक कर दोगे तो देखिए उस तरीके से आ जाएगा, ठीक है। हमने क्या काम किया था, फॉन्ट स्टाइल भी चेंज कर दिया था, तो इसकी वजह से फॉन्ट स्टाइल कुछ इस तरीके से आ रहा है, ठीक है। कलर भी आ रहा है। अभी भी आप देखोगे कि ये पूरा डार्क नहीं है, ठीक है, कम डार्क है, उतना हाईलाइट नहीं हो रहा है। तो इस कंडीशन में यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, अगर आप इस पर टिक कर, ये जो टिक था इसको हटा देते हो और अप्लाई कर देते हो तो पूरा डार्क हो जाएगा, ठीक से, ठीक है, देख सकते हो आप। और इस पर क्लिक करने के बाद इसको अप्लाई कर दोगे तो थोड़ा कम डार्क रहेगा। और Watermark जो है ना इसी तरीके से लगाया जाता है, थोड़ा कम हाईलाइट रहे ताकि जो भी चीज हम इसके अंदर लिखें वो साफ साफ दिखाई दे। तो जो कलर इसमें डिफॉल्ट था ना, हम उसी कलर को रखेंगे, वो बेस्ट रहेगा। इस तरीके से थोड़ा कम हाईलाइट रहेगा, बैकग्राउंड में ये हमेशा रहेगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर मिलेगा आपको अगला ऑप्शन लेआउट का, जो कि पहला है डायगोनल और दूसरा है हॉरिजॉन्टल। आप देख सकते हो ये डायगोनल में क्लिक है, अगर आप हॉरिजॉन्टल पे क्लिक करके अप्लाई कर दोगे तो कुछ इस तरीके से रहेगा बीचों बीच में, समझ में आ रहा है। तो हम इसे जैसा था बिल्कुल वैसा ही रखते हैं और अप्लाई पर क्लिक करते हैं। तो ये सारी सेटिंग आपको समझ में आ गई। चलिए हम यहाँ पर जो है अपना नाम लिख देते हैं। इस ये जो टेक्स्ट लिखा हुआ ना, इसके अंदर ही जो है आपको अपना नाम लिखना पड़ता है, ठीक है। तो हम यहाँ पर जो है GulabGuru डॉट कॉम लिख देते हैं, ठीक है। तो बीच में स्पेस नहीं रखेंगे, बाकी आपकी मर्जी है, आप रखना चाहो तो रख सकते हो GulabGuru डॉट कॉम। मुझे जो है इसी का Watermark लगाना है तो मैंने टाइप कर दिया है, अप्लाई पर क्लिक करेंगे तो देखिए GulabGuru डॉट कॉम करके यहाँ पर पूरा Watermark आ गया है। और जो भी मैं इसके अंदर लिखूंगा ये Watermark हमेशा यहीं पर रहेगा। अगर मैं इस फाइल को किसी को शेयर भी करता हूँ तो ये Watermark के साथ ही जाएगा और इससे जो है ये क्रेडिट मेरा ही रहेगा कि ये मैंने ही प्रोवाइड किया है, ठीक है। इस तरीके से लोग, आपने अक्सर देखा होगा कि जो भी लोग पीडीएफ प्रोवाइड करते हैं या फिर ई बुक नोट्स वगैरह होते हैं वो लोग Watermark लगा कर ही देते हैं, तो ये सेम इसी तरीके से लगता है, समझ में आ रहा है। तो यहाँ पर हम जो है थोड़ा सा स्टाइल भी चेंज कर सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया था। यहाँ से आप जो है इसका स्टाइल भी चेंज कर सकते हो। तो हम यहाँ से एरियल रख देते हैं, एरियल, ओके, तो कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। वैसे अभी भी आप चाहो तो दोबारा से कस्टम Watermark पे जा करके इस सेटिंग को चेंज कर सकते हो, जिस तरीके से मैंने आपको बताया था। तो हम जो है इसे थोड़ा सा और दूसरा रख लेते हैं, एरियल ब्लैक कर देते हैं, थोड़ा सा मोटा दिखाई देगा। अप्लाई पर क्लिक करेंगे तो देखिए मोटा हो जाएगा। इसके बाद जो है ये कुछ सेटिंग थी टेक्स्ट Watermark को लेकर के, इस तरीके से आप Watermark लगा सकते हो। और कमाल की बात तो ये है कि अगर आपने इसे एक पेज पर लगा दिया है और जितने भी आप पेज इंसर्ट करोगे ना वो सभी पेज पर आता रहेगा। जैसे कि मैं इस पेज को थोड़ा सा और छोटा कर देता हूँ इस साइड में, और हम लोग चलेंगे इंसर्ट पे और यहाँ से मैं ब्लैंक पेज इंसर्ट करता हूँ। तो देखिए इतना भी हमने पेज इंसर्ट किया है सब में ऑटोमेटिक जो है Watermark लगा हुआ आ जा रहा है, ठीक है। फिर से एक बार आपको इंसर्ट करा के दिखाते हैं। नीचे की साइड में भी हमने तीन इंसर्ट कर लिए हैं, नीचे की साइड में भी देख सकते हो Watermark आ रहा है, ठीक है। और अगर इन Watermark को हमें हटाना है तो कैसे हटाएंगे, हम चलेंगे पेज लेआउट पर और यहाँ पर मैंने आपको बताया Watermark पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर रिमूव Watermark का ऑप्शन है, हम इस पर क्लिक कर देंगे तो हट जाएगा, देख सकते हो यहाँ से, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि अगर आपको कोई पिक्चर का Watermark लगाना है तो कैसे लगा सकते हो, और उसमें भी जो इंपॉर्टेंट सेटिंग होती है वो सारी सेटिंग मैं आपको बताऊंगा। तो पिक्चर Watermark भी लगाने के लिए हमको जो है पेज लेआउट टैब पर ही क्लिक करना है, जैसा कि मैंने आपको बताया। और इसके अंदर हमको जो Watermark का ऑप्शन मिल रहा है ना, इसी पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ना नीचे की साइड में जो कस्टम Watermark आपको दिखाई दे रहा है, इसी कस्टम Watermark पे जो है हमको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपसे पहला पूछा जा रहा है नो Watermark. अगर आप Watermark नहीं रखना चाहते हो तो यहाँ पर भी आप इस पर टिक करके अप्लाई पर क्लिक कर दोगे तो Watermark हट जाएगा। दूसरा आपसे पूछा जा रहा है पिक्चर Watermark और तीसरा था टेक्स्ट Watermark, ठीक है। तो फिलहाल हम जो है पिक्चर Watermark लगाने वाले हैं, तो हम पिक्चर Watermark को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट पिक्चर का ऑप्शन आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, इस पर आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपके कंप्यूटर की गैलरी खुलेगी। आपने जहां पर भी पिक्चर रखी है, जिस पिक्चर को आप यहां पर लगाना चाहते हो उस पिक्चर को आपने कहां रखा है उसे सेलेक्ट करिए। सेलेक्ट करने के बाद जो है आपको इंसर्ट पर क्लिक करना है। फिलहाल मैं अपना लोगो यहाँ पर लगाने वाला हूँ तो मैं इंसर्ट पर क्लिक करूंगा और देखिए यहाँ पर लोगो का फाइल का जो पाथ था वो यहाँ पर आ गया है। और यहाँ पर भी देखिए ये स्केल जो है ऑटो मैंने कर रखा है। ऑटो इसलिए कर रखा है कि पेज के अकॉर्डिंग ऑटोमेटिक फिट आएगा, ठीक है। अगर आप चाहो तो यहाँ पर जो है परसेंटेज वाइज इसको स्केल भी कर सकते हो, बढ़ा घटा सकते हो। और यहाँ पर वैसे वैस आउट का ऑप्शन है, इसको अभी हम थोड़ा देर बाद समझेंगे, पहले मैं अप्लाई करके आपको दिखा देता हूँ। मैं जैसे ही अप्लाई पे क्लिक करूँगा देखिए वाटरमार्क जो है लग चुका है सभी पेज पर, देख सकते हो इस पर इस पर एक ही साथ में सभी पेजों पर लग चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर वॉश आउट भी समझ लेते हैं। वॉश आउट पे अनचेक कर दोगे तो ये थोड़ा सा डार्क हो जाएगा और मैं आपको अप्लाई करके दिखाता हूँ, देखिए कुछ इतना डार्क हो गया, ठीक है। अगर आपको डार्क वाटरमार्क चाहिए, जो कि मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा, इतना डार्क तो फिर इसमें लिखोगे तो वो साफ आपको दिखाई नहीं देगा। फिलहाल इतना डार्क वाटरमार्क नहीं लगाया जाता है, लेकिन मान लीजिए अगर आपको चाहिए इतना डार्क वाटरमार्क तो आप वॉश आउट को हटा दीजिए, अनचेक करके अप्लाई कर दोगे तो ऐसा हो जाएगा। फिलहाल हमें नहीं चाहिए था इसलिए हम इस पर क्लिक करेंगे, अप्लाई पर क्लिक करेंगे और यहाँ से क्लोज करेंगे तो देखिए हमारा पिक्चर वाटरमार्क भी इंसर्ट हो चुका है यहाँ पर, ठीक है। तो दोस्तों इसी तरीके से आप किसी भी पिक्चर को वाटरमार्क के तौर पर यूज कर सकते हो और जिस भी बंदे को भेजोगे ये वाटरमार्क सहित ही ये फाइल जाएगी। इससे आपका जो है कॉपीराइट बना रहेगा कि ये आपकी ही फाइल है, ठीक है। बेसिकली लोग वाटरमार्क का इसी के लिए यूज करते हैं ताकि उनका एक पहचान बनी रहे कि उन्हीं का ये पीडीएफ है या उन्हीं की फाइल है, जो कुछ भी है वो अपना कॉपीराइट यहाँ पर देते रहते हैं, चाहे वो टेक्स्ट वाटरमार्क हो या फिर पिक्चर वाटरमार्क हो, ठीक है। तो फिलहाल इस वीडियो के अंदर हमने जो है वाटरमार्क से रिलेटेड सारी जानकारियां सीखी हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमें नीचे कमेंट करिएगा और आप चाहें तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर भी शेयर कर सकते हैं ताकि उनका फायदा हो सके। और चैनल पर अगर पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर लो यार, सब्सक्राइब करने से ही आपको हमारी नई नई वीडियोस मिलने वाली हैं, तो सब्सक्राइब करके रख लो। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।